हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं Amol Kasar आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों जैसे आपको पीछे दिख रहा है आरडीडी, ठीक है, इस एडजस्टमेंट में बहुत बच्चों को फाइनल अकाउंट में दिक्कत आ रही है। है बहुत इजी, जिनको आ रहा है बेटा 1.5 या 2 की स्पीड पे लेक्चर फटाफट से खत्म करो, जिन्हें नहीं आ रहा है आप 1.5 पे रहिए, ठीक है, 2 की स्पीड पे मत जाइए। लेकिन देखिए मैं क्या बोल रहा हूं, मैं कैसे डील कर रहा हूं, एक लेक्चर देख लोगे ना बेटा सारे सम का, सब सम का टेंशन खत्म हो जाएगा आपका। और स्पेशली मैं आपको कहूं, आपके एग्जाम में ये जो एडजस्टमेंट है मालिक, ये कंपलसरी आता है, कंपलसरी आता है। मतलब यहाँ पे ऐसे नहीं होगा कि आरडीडी कभी दिखा नहीं आपको। तो एक चीज तो एकदम फिक्स है बेटा कि आरडीडी आएगा मतलब आएगा। अब आपको कैसे डील करना है इसमें ना, कभी-कभी unrecorded sale, bills receivable, dishonour, वो अगर आया तो कैसे करना है वो भी एक सम ले लूंगा मैं। तो इस लेक्चर में पूरा चीज होने वाला है, रिकॉर्डेड फॉर्मेट में आपको दे रहा हूं ताकि आप अपने हिसाब से अपनी स्पीड में देखें। लाइव में मेरे साथ वो धीरे धीरे करने की जरूरत नहीं है, है ना। मुझे 2 की स्पीड पे भगाओ, भगूगा सर आपके हिसाब से चलूंगा, लेकिन आपके कंफर्ट के हिसाब से आप उस स्पीड में देखिए। अब समझिए सर, आरडीडी पूरा एक्सप्लेनेशन आपके सामने रखने वाला हूं बेटा। पहले तो ये आता है सर, हमारा दिमाग घूम जाता है, बच्चे बोलते हैं ओल्ड आरडीडी न्यू आरडीडी, ये नहीं समझता है बोल क्या रहे। भाई और बहनों, जिनको ये नहीं समझ में आ रहा है, जिन्हें पता है वो रिवीजन के तौर पे सुने। ओल्ड आरडीडी मतलब क्या सर, जो चीज, जो आरडीडी हमारे ट्रायल बैलेंस मतलब क्वेश्चन में दिया होता है सर, उसे हम लोग ओल्ड आरडीडी कहते हैं। हाँ सर हमें पता था। और जो आरडीडी एडजस्टमेंट में आता है सर, उसे हम लोग न्यू आरडीडी कहते हैं। और इसके दो इफेक्ट होते हैं, वैसे तो एक पी एंड एल में जाता है और दूसरा आपके डेटर में से लेस हो जाता है। बट सीक्वेंस क्या होगा सर डेटर में से लेस होने का, बहुत सारा सवाल है। क्या बैड डेट्स माइनस होने के बाद वाले अमाउंट्स पे होगा क्या, वो प्रैक्टिकल में आपको दिखा दूंगा, उसका टेंशन लिखिए मत। सर डेटर वाला कोई तो एडजस्टमेंट में ना आरडीडी के आपको दो चीजें देखनी होती है, एक बैलेंस शीट में क्या इफेक्ट जा रहा है, और वहां पे सब समझना पड़ता है कि डेटर में से लेस करना तो बराबर है, लेकिन बहुत बार आप देखोगे बोर्ड में भी कैसे समाते हैं, बैड डेट्स और न्यू आरडीडी साथ में होता है। तो पहले बच्चे को बैड डेट्स माइनस करना है और जो अमाउंट नेट आया डेटर में से, सपोज 10,000 के डेटर है, 2,000 के बैड डेट्स है, तो 10 में से 2 गए 8,000, तो उस 8,000 पे आपको आरडीडी लगानी। तो ये मैं बता दूंगा, मतलब बैलेंस शीट वाली चीज में क्लियर करूंगा। फिर आते हैं P and L. P and L पे लफड़ा क्या है पता है सर, पी एंड एल में जब आते हैं ना तो हमको ये नहीं समझता या फिर समझा, लेकिन सर कंफ्यूजन होता है कि पी एंड एल में हम लोग डेबिट साइड को लिखे या क्रेडिट साइड को, क्योंकि हमने बहुत बार क्या देखा है पता है सर, ये आपने जो देखा है वो वाली बात बोलता हूं सर, वहां पे लिखा होता है टू बैड डेट्स, मतलब ये ओल्ड बैड डेट्स करके, ठीक है, इसमें ऐड हो जाता है न्यू बैड डेट्स, इसमें ऐड हो जाता है सर न्यू आरडीडी, और इन सबकी टोटल में से सर एक लेस होता है ओल्ड आरडीडी। और मेरे दोस्त को मैंने पूछा ना तो वो बोलता था ये देख बेटा ओल्ड भाई ओल्ड आरडीडी ना इसका अमाउंट कम है और इन तीनों का अमाउंट ज्यादा है मिलके, तो जब इन तीनों का अमाउंट ज्यादा रहेगा तो डेबिट साइड को ये तीनों का टोटल कर और उसमें से ओल्ड आरडीडी माइनस कर, नेट साइड को लेके आ खत्म। और बच्चा बोलता है ये करने का कैसे? बेटा जो बता रहा हूँ समझो, मैं आपको एक सिंपल सी बात बता रहा हूँ, ठीक है ना। ये दो पक्ष है, दो पार्टी है महाराष्ट्र में, और हमको पॉलिटिक्स ना समझे ऐसा तो कभी होगा नहीं सर, है ना। एक है ओल्ड आरडीडी एक है ओल्ड आरडीडी। नाम देखो, नाम तो सेम ही है। इससे एक नया पक्ष हुआ, जिस जिस पक्ष का नाम है, जिस पार्टी का नाम है न्यू आरडीडी, ठीक है। पहले इस भावनाओं को समझिएगा, ये दोनों कभी एक नहीं होंगे सर, ये दोनों अपनी अपनी लड़ाई लड़ेंगे। समझना किसके पक्ष में ज्यादा वोट वही जीतने वाला है। देखो ओल्ड आरडीडी ट्रायल बैलेंस वाली बात है, ये अलग सा एक पक्ष है, पार्टी है, और न्यू आरडीडी अलग से पार्टी है। लेकिन न्यू आरडीडी के सपोर्ट में और दो पार्टी है, कौन सा सर बताइए? ये हमेशा साथ में रहेगा, हमेशा लिख लीजिए। ओल्ड बैड डेट्स मतलब जो कहां पे दिया हुआ है सर, ट्रायल बैलेंस में, हमेशा इसके सपोर्ट में रहेगा, न्यू पार्टी के सपोर्ट में। प्लस क्या होगा सर, हमेशा new bad debts, new bad debts, new bad debt, ठीक है। तो ये पहले आप दिमाग में लाइए दोस्तों, ये अगर आपका दिमाग में फिक्स है ना, फिर आपको कभी टेंशन नहीं होगा, कभी नहीं। वो डेबिट क्रेडिट में आप कभी टेंशन ले नहीं सकते। कितने पार्टीज है? दो, एक ओल्ड आरडीडी पक्ष है मालिक और एक न्यू आरडीडी पक्ष है। अभी मैं महाराष्ट्र की स्थिति बताऊं ना, तो ये सिर्फ एग्जाम्पल के तौर पे समझिए, इसका वास्तविक जीवन से संबंध मत लगाइए, है ना, आपको समझने के लिए सर। मैं बात करता हूं शिवसेना की, ठीक है ना, उद्धव ठाकरे जी की शिवसेना ओल्ड आरडीडी, और एकनाथ एकनाथ शिंदे जी की शिवसेना न्यू आरडीडी, ठीक है। पॉलिटिकल में सिर्फ समझने के एंगल से देखना, बाकी कोई इसके साथ संबंध मत लगाना करके, नहीं तो बस ढोकलो किधर का किधर चीज लेके जाओगे, ठीक है सर। तो आज उद्धव ठाकरे जी अकेले, ऐसे समझो, और एकनाथ शिंदे जी के साथ कौन है? बीजेपी, है ना, और कौन है सर? राष्ट्रवादी। तो महाराष्ट्र में ये तीन पक्ष है दोस्तों, आपको समझने के लिए बता रहा हूं जिन्हें बहुत ज्यादा कंफ्यूजन है। New RDD, new Eknath Shinde ji का जो पक्ष है वो, प्लस बीजेपी प्लस राष्ट्रवादी। महाराष्ट्र में जो फिलहाल की जो गवर्नमेंट है, ये लेक्चर अभी कोई कितने साल बाद देखेगा तो मुझे पता नहीं, लेकिन मैं 2024 की बात कर रहा हूं सर। अगर ये वाली चीज है तो मालिक मुझे बताओ, ये तीनों हमेशा साथ रहेंगे। अगर इन तीनों की टोटल ज्यादा आई, इन तीनों की टोटल अगर इनके वोट से ज्यादा आई, तो कहां पे प्रेजेंटेशन दिखेगा sir? Profit and loss account के डेबिट साइड को आप लिखोगे ओल्ड आरडीडी, ठीक है, suppose BJP plus new, sorry old bad debts, old bad debts, my mistake, आप लिखोगे old bad debts, old bad debts plus new bad debts, ठीक है, न्यू बैड डेट्स प्लस क्या मालिक, न्यू आरडीडी। इन तीनों की टोटल ज्यादा थी, तो तीनों की टोटल कीजिए। सपोज टू से मैं एग्जांपल लेता हूं, ये 2000 होगा, ये 3000 होगा, ये 3000 होगा, तो तीनों की टोटल कितने होगी बेटा, 8000। और इमेजिन कीजिए ओल्ड आरडीडी की टोटल सिर्फ 3000 थी, तो 8000 ये ज्यादा इन तीनों का टोटल। तो डेबिट साइड को लिखिए इन तीनों का टोटल, और उसमें से क्या लिस्ट कर दीजिएगा मालिक, इसमें से लिस्ट कर दीजिएगा ओल्ड आरडीडी 3000, तो आउटर कॉलम में जाएगा 5000। दैट्स ऑल। ये तीनों को आपको साथ में पकड़ना है, ओके। और सर उल्टा हुआ तो मतलब इन तीनों की total sir suppose old RDD का टोटल हमें क्वेश्चन में दिया है 12000, कितना दिया था 12000, और इन तीनों का 8000 आ रहा है सर। तो अमाउंट वाइज इतना तो हमें समझता है ना कि ये ज्यादा है। और लेकिन मैं आपको पूरे 10 के 10 इलस्ट्रेशन और प्रैक्टिकल बताऊं तो एक आधा सम रहेगा सर जहां पे ऐसी चीज हुई है, और एग्जाम में भी ना ऐसे ही प्रेजेंटेशन होता है, आप दिमाग में ये चीज डाल के रखिए।
समझ में आ रहा है क्या बेटा? ऐसा 99% सम ऐसे ही है तुम्हारे जो डेबिट साइड को ही आता है, लेकिन क्या ऐड किसमें क्या वो नहीं समझता बच्चे को। इतना समझ गया सर? न्यू आरडीडी नया पक्ष है, उसके साथ old bad debts new bad debts, दोनों बैड डेट्स जो है ओल्ड न्यू किसके साथ है? न्यू आरडीडी। ओल्ड आरडीडी अपना अकेला है, तो इन तीनों की टोटल ज्यादा, तो डेबिट साइड को लिखने का, तीनों में से ओल्ड आरडीडी माइनस कर देने का, खत्म। ओके, और ओल्ड आरडीडी का टोटल ज्यादा आ गया सर एक आधे सम में वो चीज, तो कुछ नहीं भाई, तो क्या करना, ऐसे करना, अगर ओल्ड आरडीडी की टोटल ज्यादा आ गई तो ओल्ड आरडीडी, ठीक है, लिख ला, उसमें से लेस कर देना। क्या सर? ये तीनों बातें, आपका ओल्ड बैड डेट्स हो, न्यू बैड डेट्स हो और आपका न्यू आरडीडी हो, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन ये वन परसेंट केस में ऐसे सम है और कोई एक्सटेंशन नहीं सर। फिर ये कहां पे जाएगा? क्रेडिट साइड को। सपोज ये बारह हजार है, इन दोनों का टोटल आठ हजार, बारह में से आठ गए चार हजार, इधर आ जाएगा, इधर तो कुछ लिखेगा ही नहीं। तो ये कौन जीतता है इस पे डिपेंड करता है। तो सर अगर हमेशा 99% में यही जीत रहे हर सम में, तो अगर ये जीत रहे तो डेबिट साइड को आएगा और उसमें से ओल्ड लेस हो जाएगा, और अगर ओल्ड जीता तो क्रेडिट साइड को पहले ओल्ड लिखेंगे, उसमें से तीनों लेस करेंगे। दैट्स ऑल मालिक, इतना ही है। अब आपको मैं इसी तरीके से पहले कुछ सम दिखाता हूं। पहले ये वाला देखिए बेटा, ये वाला सम देखो क्या होता है सर। पहले आप लोग क्या करते हो जरा समझिए, चीज को समझने की कोशिश कीजिए दोस्तों, आपके लिए बता रहा हूं और आप आई होप आप ज्यादा स्पीड पे देख रहे हो, और मैं आपको प्रैक्टिकल प्रॉब्लम भी बताऊंगा और आरडीडी का सभी खत्म कर दूंगा, सारी टेंशन खत्म कर दूंगा, सारा सीक्वेंस बताऊंगा। सुनिए जरा सर, मैं पहले देखता हूं अगर वेजेस है, मैं टेक्स्ट बुक में भी लेके जाऊंगा, तो ट्रेडिंग में आता है फिक्स से डेबिट साइड को डेबिट वाली चीज, कोई टेंशन नहीं। बैड डेट्स आया पी एंड एल जाएगा, आरडीडी आया पी एंड एल जाएगा। जो ट्रायल बैलेंस में दिया होता है उसे क्या कहते हैं बेटा? ओल्ड। ठीक है, ये तो फिक्स है ओल्ड वाला समझा, ये क्वेश्चन में दिया हुआ है। देख बैड डेट्स डेबिट में होता है, आरडीडी क्रेडिट में होता है। तो सर मैं पोस्ट कर दूं क्या? रुक जाओ, एडजस्टमेंट देखो सर, एडजस्टमेंट दिया है फर्दर बैड डेट्स दस हजार, ये जो फर्दर है इसे क्या कहा जाएगा बेटा? न्यू बैड डेट्स, और फर्दर आरडीडी two percent, two percent on debtor. अब कैसे निकालना है बताओ बेटा, क्या डेटर से रिलेटेड एडजस्टमेंट है? हाँ सर, डेटर कितने दिए? पचास हजार। तो आप लोग क्या करते हो, पहले बैलेंस शीट में असेट साइड को जिसपे एडजस्टमेंट होती है वो कौन से कॉलम में लिखते हो बोलो तो? इनर कॉलम में। डेटर लिखा पचास हजार, ठीक है। अब क्या करेंगे सर, आपको पहली चीज याद रखनी है, एडजस्टमेंट वाला बैड डेट्स पहले तो लेस करना है, less new bad debts, new bad debt कितना है बेटा? न्यू बैड डेट दस हजार। तो जैसे दस हजार लेस हो गए तो दस हजार लेस होने के बाद कितना अमाउंट बचेगा? चालीस हजार। ओके सर, अब एडजस्टमेंट में आगे का पार्ट क्या कहा है बेटा? आरडीडी कितना परसेंट है? टू परसेंट। अब सवाल ये है, ये टू परसेंट में निकालू किस पे? ओरिजिनल पचास हजार पे, या जब मेरे बैड डेट्स माइनस हो गए न्यू वाले, वो माइनस होने के बाद चालीस हजार उस पे। तो आंसर इस मालिक चालीस हजार पे। आप ग्रॉस पे नहीं नेट पे लगाते हो, मतलब सर आपका जो टू परसेंट आरडीडी, यहाँ पे आप लिखोगे लेस आरडीडी टू परसेंट, वो कौन से अमाउंट पे लगेगा? चालीस हजार पे, बैड डेट्स लेस होने के बाद। तो निकालो सर चालीस हजार पे टू परसेंट।
चालीस हजार पे सर मैं टू परसेंट निकालूंगा divided by hundred, zero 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 गया तो टू जीरो जा जीरो, टू जीरो जा जीरो, टू फोर जा एट, तो आठ सौ रुपया सर मैं यहां से क्या कर दूंगा, लेस कर दूंगा, आठ सौ रुपया क्या कर दूंगा, लेस। और जैसे आठ सौ रुपया लेस हुआ तो आउटर कॉलम में कितना चला जाएगा, थर्टी नाइन थाउजेंड टू हंड्रेड। ये तो हो गया पहला इफेक्ट बैलेंस शीट का कि डेटर में से पहले बैड डेट्स जाएगा, फिर आरडीडी जाएगा और नेट अमाउंट बाहर आएगा। लेकिन हमें प्रॉब्लम कहां पे होता है सर, पी एंड एल में कैसे करें। तो मेरे भाई और बहनों चार चीजें देखी ना, एक पक्ष में एक पक्ष जो है न्यू आरडीडी का वो साइड में लो, कितने पार्टी उसमें, old bad debts new bad debts, सब न्यू आरडीडी के पक्ष में, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूं, आप भी ऐसे लिख लेना सर। पहले मैं लिखूंगा न्यू आरडीडी, ठीक है, कितना आया था न्यू आरडीडी का अमाउंट सर, आठ सौ, तो मैंने लिख दिया आठ सौ प्लस अब ओल्ड बैड डेट्स आप अपने हिसाब से लिख लो सर। ओल्ड बैड डेट्स कितना था, old bad debts, old bad debts मतलब जो क्वेश्चन में दिया होता है पांच सौ रुपया, यहाँ पे तो कमी दिख रहा है सर, ठीक है, देखते हैं पांच सौ रुपया प्लस न्यू बैड डेट्स पांच हजार हो गया, plus new bad debts, new bad debts कितना है बेटा बोलो, plus new bad debts, new bad debts दस हजार है। तो इन तीनों के अगर मैं टोटल करूं तो कितना हो जाएगा, ग्यारह हजार तीन सौ। और इसके कंपैरिजन में दूसरा जो पक्ष है ओल्ड आरडीडी का जो अकेला है सर, उसका टोटल कितना आया क्वेश्चन में देखो तो बेटा एक हजार, ठीक है। तो अब मुझे बताइए कौन सी टोटल ज्यादा है बेटा, और मैंने कहा हर सब में बहुत बार यही सिनेरियो होने वाला है। तो अब तू पी एंड एल में कैसे प्रेजेंटेशन करेगा। अब बेटा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में जाओ, यहां पे आप लिखना मस्त से एकदम पहले टू बैड डेट्स, ये ओल्ड बैड डेट्स है बेटा, to bad debts, old bad debts कितना है पांच सौ, प्लस न्यू बैड डेट्स, ये एक ही पक्ष है मैंने कहा था दस हजार, प्लस न्यू आरडीडी, एक पार्टी के लोग साथ में आ गए, यस सर, कितना न्यू आरडीडी कितना था आठ सौ, तो इनका टोटल कर ले बेटा कितना हुआ ग्यारह हजार तीन सौ, लेस ओल्ड आरडीडी कितना दिया था तुझे दस हजार। तो अगर देखो ये पक्ष जीत गया तो डेबिट साइड को सारी बात आ गई, उसमें से न्यू आरडीडी को लेस कर दिया, आउटर साइड को कितना चला जाएगा दस हजार तीन सौ। ये हो गया तुम्हारा प्रेजेंटेशन, दैट्स ऑल बस। और हर सब में ऐसे ही आने वाला। क्या आरडीडी में यहाँ पे थोड़ा बहुत समझा, यस और नो? तुम कहोगे हाँ सर थोड़ा बहुत समझा, लेकिन मालिक सर थोड़ा क्वेश्चन बताओ ना तो मजा आ जाए। मैं कहूंगा ठीक है बेटा चलो क्वेश्चन पे जाते हैं, आपकी मर्जी है तो वो भी करा देंगे। सर आइए मैं आपको कहना चाहूंगा कि आप लोग सीधा सीधा क्वेश्चन नंबर टू पे आइए, ठीक है बेटा, क्वेश्चन टू पे आइए, और मैं सिर्फ आरडीडी का एडजस्टमेंट कर रहा हूं। सुनो, आप जब क्वेश्चन पढ़ रहे हो तो आपको दिखा बैड डेट्स, ट्रायल बैलेंस में ट्रायल बैलेंस में दिया है तो उधर पेंसिल से लिख देना ओल्ड, फिर आपको यहाँ पे दिखेगा क्रेडिट साइड को हमेशा आरडीडी, आरडीडी क्रेडिट को ही दिखेगा सर, लेकिन ये कौन सा है, ओल्ड, और ये अकेला रहेगा तो अकेला पक्ष है। बैड डेट्स को आगे दो चीजें मिल सकती है, न्यू बैड डेट्स और आरडीडी, ठीक है सर। यहाँ पे डेटर भी है क्या सर? बट ऑब्वियस डेटर तो दिए ही रहेंगे सर, उसके बिना कैसे आरडीडी निकाल पाएंगे। सन्ड्री डेटर दिया है चालीस हजार, कितना दिया है बेटा, चालीस हजार। ओके सर, इतना डन हुआ। कितने कितने एडजस्टमेंट जरा मैं देखता हूँ। स्टॉक वाला ठीक है सर, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस वाला कोई दिक्कत नहीं है sir, salary paid in advance ठीक है, प्रीपेड वाला कोई दिक्कत नहीं। Create provision for bad debts एक हजार, तो ये क्या हो गया, न्यू बैड डेट्स हो गया, कितना बेटा एक हजार। Reserve for doubtful debts three percent on debtor, ठीक है, तो ये न्यू आरडीडी हो गया, ये न्यू आरडीडी हो गया, कितना बेटा थ्री परसेंट, अमाउंट निकालना है। अब क्या करें सर, टेंशन मत लो, मैंने क्या सिखाया, पहले बैलेंस शीट पे जाते हैं, बैलेंस शीट का काम कर लेते हैं। चलो मुझे बताओ ये किस पे अफेक्ट होता है, डेटर पे, तो डेटर को पहले दो टिक कर दी, तो इनर कॉलम में चालीस हजार आ जाएगा। चलो बेटा यहाँ पे पहले मैं बैलेंस शीट में आता हूँ, बैलेंस शीट में डेटर लिखता हूँ, आप भी करो तो एक सम हो गया तो टेंशन नहीं आएगा सर, ठीक है। बैलेंस शीट में मैं डेटर लिखता हूँ सर, कितना अमाउंट है डेटर का सर, डेटर का अमाउंट है चालीस हजार। I hope आप वन पॉइंट फाइव या टू की स्पीड पे देख रहे हैं। लेस, सबसे पहले क्या लेस करते बेटा, बैड डेट्स। क्या बैड डेट्स सीधा अमाउंट दिया हुआ है सर न्यू बैड डेट्स का? हाँ सर, न्यू बैड डेट्स का तो सीधा ही अमाउंट दिया था। कितना अमाउंट दिया था बोलिए जरा सर। न्यू बैड डेट्स का हमें अमाउंट दिया था एक हजार रुपया। मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे, थोड़ा सा आप पेशेंस रखना क्योंकि पूरे बुक में ना वो मैनेजमेंट का इशू हो रहा है। हाँ ठीक है सर, एक हजार रुपया आप यहाँ पे देखिए, ठीक है। और आरडीडी कितना बोला था, तीन टक्का, तो ये सब कुछ हम एक ही साथ कर लेंगे, ठीक है। चलो यस सर, ठीक है, एक हजार रुपया मेरा कट हो गया यहाँ से, तो कितना बचेगा सर, थर्टी नाइन थाउजेंड। अब इसमें से क्या लेस करना है बेटा, मुझे लेस करना है सर आरडीडी। आरडीडी कितना परसेंट है, थ्री थ्री परसेंट, लेकिन किस पे निकालोगे बोलो बेटा, थ्री परसेंट, थर्टी नाइन थाउजेंड पे। वेरी गुड, नेट अमाउंट पे निकलता है, चालीस पे नहीं निकालोगे। डेटर में से सबसे पहले बैड डेट्स माइनस होता है और बैड डेट्स माइनस होने के बाद जो अमाउंट आती है उस पे हम लोग आरडीडी निकालते हैं। लेकिन सर ये तो कैलकुलेटर अलाउड नहीं, धोखा। अरे भाई करना, thirty nine thousand into three divided by hundred, कोई दिक्कत नहीं, तो साइड में कर लेगा तो भी मार्क्स कट नहीं होते। मैंने दिखाया था पेपर प्रेजेंटेशन का वीडियो देखो, जीरो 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 खत्म, थ्री जीरो जा जीरो, थ्री नाइन जा कितना बेटा ट्वेंटी सेवन, बचे टू, थ्री थ्री जा नाइन और टू ग्यारह, वन वन सेवन जीरो, ये वाला अमाउंट आया। लेकिन बच्चों को ऐसा अमाउंट आया तो टेंशन आता, बोला ऐसा कैसा आठवां तिडवा अमाउंट है, बारह सौ दो हजार ऐसा आना चाहिए था सर, वन वन सेवन जीरो आया तो अब तो गलत ही होगा। अपने कैलकुलेशन पे कॉन्फिडेंस तो रखो मालिक, है ना, आपको करना पड़ेगा। फिर लिख भाई, इतना लोड नहीं है, वन वन सेवन जीरो लिखिए आप, वन वन सेवन जीरो पक्का ना सर। थर्टी नाइन थाउजेंड पे दो जीरो गए थे, ओके हाँ बचा था, ठीक है सर, ओके कोई दिक्कत नहीं। तो अब सर आउटर कॉलम में क्या करें बेटा, लिख यहाँ पे 39,000 रफ में करते रहे फटाफट। 1170 लेस करना है। अब सर कैसे लेस होगा? जीरो में से जीरो जीरो, जीरो में से सात जाए नहीं जाएगा, जीरो में से एक नहीं जाएगा, तो ये नौ का हो जाएगा आठ, इधर रखूंगा नौ, इधर हो जाएगा दस, दस में से सात गए कितने बचे तीन, नौ में से एक गया आठ, आठ में से एक गया सात, और ये तीन का तीन रहेगा, तो आउटर कॉलम में आ जाएगा बेटा आपका अमाउंट थर्टी सेवन, थर्टी सेवन एट थर्टी। पहले ये तो लिख ले बेटा, थर्टी सेवन क्या बेटा एट थर्टी, थर्टी सेवन थाउजेंड एट थर्टी। तो ये तो काम हो गया सर बैलेंस शीट में, इतना आना चाहिए। लेकिन बैलेंस शीट में हमको क्या मिला है, न्यू बैड डेट्स और न्यू आरडीडी 1170। हमें एक चीज याद रखनी सर, दो पार्टी में डिवीजन है, एक न्यू आरडीडी का पक्ष है और एक ओल्ड आरडीडी का। जो ज्यादा रहा, अगर न्यू आरडीडी जीता तो डेबिट साइड को ही करेंगे और मैक्सिमम वही जीतता है, ठीक है सर। तो अब हमारा काम क्या हो जाता है, न्यू आरडीडी के अमाउंट मिल गए 1170 और वन थाउजेंड, वन थाउजेंड। तो चलो सर अब हम देख लेंगे कि पी एंड एल में कहां पे क्या इफेक्ट जाना है, और पी एंड एल में इफेक्ट जाने के लिए पहले हमें यहाँ पे आना पड़ेगा, ठीक है सर, यहाँ पे आना पड़ेगा और देखना पड़ेगा मालिक कि क्या सीन है। चलो क्वेश्चन पे आता हूँ फटाफट, आप स्पीड बनाए रखना, ठीक है। तो मैंने आपको पहले ही कहा था ये थोड़ा सा अपने को प्रॉब्लम देगा, पेज ऊपर चले जाते हैं, ठीक है सर। ये आगे हम लोग क्वेश्चन पे, ओके मुझे बताओ बेटा कि ये रहा हमारा वो question, old, old bad debts कितना है आप देखिए सर, ओल्ड बैड डेट्स है 400, ठीक है मैं लिख देता हूँ 400। न्यू बैड डेट्स कितना था 1000, और अपना न्यू आरडीडी क्या आया था वो समथिंग वन वन कुछ तो आया था, मतलब एक ही हजार के ऊपर ही था सर। लेकिन ओल्ड आरडीडी कितना है 1000। तो अब आपको समझ में आ रहा है ना कि कौन सा पक्ष जीत रहा है, न्यू आरडीडी वाला। चलो सर यहाँ पे आओ, यहाँ पे आओ, हमको बताओ सर। देखो मालिक तुम्हारा ये था आंसर, ठीक है, ध्यान से देखिए कोई कंफ्यूजन नहीं है सर। बैड डेट्स कितना था 1000, आरडीडी कितना था 1170, ठीक है सर। हमारा ओल्ड बैड डेट्स कितना था, old bad debts, old bad debts था 400, ओके। न्यू बैड डेट्स कितना था सर 1000, न्यू आरडीडी कितना था सर, कितना है 1170, 1170। इन तीनों का टोटल कितना हो जाता है सर बताओ, 1000 और ये हो जाएगा 2570। तो ये मेरा टोटल हो गया न्यू आरडीडी के पक्ष का। ओल्ड आरडीडी का टोटल कितना सर, इतना करना पड़ेगा सर बेटा, ये तो अभी फटाफट कैलकुलेशन करेगा, मैं बहुत आराम से बता रहा हूँ। ओल्ड आरडीडी का 1000 था, कौन जीत गया सर, न्यू आरडीडी का पक्ष। कैसे प्रेजेंटेशन होगा आइए जरा यहाँ पे लिखिए to bad debts P and L के डेबिट साइड को कितना होगा सर बैड डेट्स, बोलो बेटा फटाफट। ओल्ड बैड डेट्स 400 प्लस न्यू बैड डेट्स।
न्यू बैड डेट्स कितना आया? हजार, plus new RDD, new RDD कितना आया सर अपना? One one seven zero, one one seven zero. तो इन सबका टोटल कितना हो गया सर? Two five seven zero. इन सो, इन सबका टोटल ज्यादा था, इसीलिए मैंने क्या किया, लेस कर दिया ओल्ड आरडीडी यहां से। ये प्रेजेंटेशन का पार्ट है सर। और कितना था? एक हजार। तो एक हजार अगर गया तो आउटर कॉलम में आएगा वन फाइव सेवन जीरो। लेकिन ये कैलकुलेशन पे तुम भरोसा तो रखो। तो ये समझा वन फाइव सेवन जीरो आना चाहिए सर। अब मैं इस क्वेश्चन पे जाता हूँ और एक बार देख लेता हूँ वन फाइव सेवन जीरो आया है कि नहीं आया है सर। आप क्विकली जाइए और आपके पास टेक्स्ट बुक है सर, आइए उस क्वेश्चन पे और देखिए क्या उतना सवाल, उतने इस सवाल का वो जवाब आया क्या। बिल्कुल बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है सर, चीजों को समझना है। देखो sir one five seven zero, that's all, one five seven zero. और यहाँ पे क्या आया था सर बैलेंस शीट में, और आप प्रेजेंटेशन देख लीजिए क्या लिखा है सर आपका, bad debts old चार सौ, न्यू बैड डेट्स ऐड किया, आरडीडी वन वन सेवन जीरो, ये नया पक्ष है, न्यू आरडीडी का पक्ष और उसमें दो पार्टी सपोर्ट में, और वो ज्यादा टोटल इसलिए ओल्ड आरडीडी लेस कर दिया वन फाइव सेवन जीरो। और यहाँ पे तो हमें पता ही है डेटर पे पहले क्या चीज लेस हुआ सर, डेटर में से पहले आरडीडी लेस हुआ और बैड डेट्स लेस हुआ सॉरी, और बैड डेट्स के बाद थर्टी नाइन थाउजेंड पे आरडीडी थ्री परसेंट थर्टी नाइन पे लगाया तो आउटर कॉलम में थर्टी सेवन एट थर्टी। तो आपको ये अमाउंट पे कॉन्फिडेंस लाना पड़ेगा। समझ में आ रहा है बेटा एवरीबॉडी, यस और नो? हाँ सर डन, कोई दिक्कत नहीं। अब अगर आपको ये चीज समझे बेटा, मुझे पता है टाइम कम है, और आप अगर मैं आपको जो दे रहा हूं इतना अगर आपने याद रखा, और अभी कोई भी सम इसी स्ट्रक्चर पे करो, इसी स्ट्रक्चर पे और दो तीन सम सिर्फ आरडीडी करो, बाकी कुछ नहीं करना है, फॉर्मेट बनाना है। और मेरे जो बताया जिसको नहीं आ रहा था उसके हिसाब से कैलकुलेशन, आपका कॉन्फिडेंस नहीं बढ़ा तो फिर बताना और कमेंट कर देना हाँ सर फायदा हुआ करके। डरो मत दोस्तों, जितना आप डरोगे उतना टेंशन अकाउंट देगा। आप मेहनत करो और जो मैंने बताया उसके अकॉर्डिंग आप प्रैक्टिस करो। तुम्हें सिर्फ मैं पहले इलस्ट्रेशन की बात बता देता हूं, अब मैं ज्यादा पेज चेंज नहीं करूंगा। पहले इलस्ट्रेशन में क्या हुआ सर, इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट है, जरा इसे मार्क करना बेटा। बिल्स रिसीवेबल डिसऑनर, तो याद रखना जब भी बिल्स रिसीवेबल डिसऑनर होते हैं इसके दो इफेक्ट क्या होते हैं बेटा, लिख लो। एक, बिल्स रिसीवेबल असेट साइड में से लेस हो जाता है तीन हजार, और बिल्स रिसीवेबल जिससे पैसा आना बाकी था वही बोला कि नहीं दूंगा, तो बट ऑब्वियस डेटर में क्या हो जाता है ऐड, तो डेटर में क्या हो जाएगा ऐड। इसके दो इफेक्ट लो। तो आरडीडी करने से पहले आपको ये वाला इफेक्ट देना है, डेटर में कुछ तो ऐड कर देना है अगर आया तो। देखो आरडीडी तो तुमको समझ गए, लेकिन सर इसमें क्या करें, कोई भी ऐसा एडजस्टमेंट है जो सेल को मतलब डेटर को बढ़ा रही है या कम कर रही है तो वो पहले कर लो। तो मैं डेटर में यहाँ पे तीन हजार पहले ऐड करूंगा। रुकिए, घाई मत करना, पूरा सम पढ़ना। लास्ट एडजस्टमेंट देखो, अनरिकॉर्डेड सेल।
Goods rupees six thousand were sold but no entry made. जिनका बहुत पुराना बुक्स होगा ना उसमें ये दिया नहीं है शायद से, और बच्चे कंफ्यूज होते हैं, बहुत पुराना बुक, बाकी सबको कोई टेंशन नहीं है। तो सर अनरिकॉर्डेड सेल के दो इफेक्ट बताओ तो, एक 6000 किसमें ऐड हो जाता है सर, सेल में ऐड हो जाता है, ये पहला इफेक्ट। और दूसरा इफेक्ट डेटर में भी, क्योंकि अगर क्रेडिट सेल हुए रिकॉर्ड नहीं किए थे तो डेटर भी बढ़ जाएंगे, कितने से, 6000 से। तो मालिक आपको ये दोनों के इफेक्ट मैंने बताया ध्यान से सर, इसका आरडीडी का कोई लेन देना नहीं डायरेक्टली, मतलब मतलब आपको ऐसे मत समझना सर ऐसे क्या हो गया, तो मैं बता रहा हूँ कॉमन सेंस है सर, पहले डेटर को बना लीजिए, बाद में आप जो नॉर्मल एक बार आपको प्रॉपर डेटर मिल गया तो आरडीडी का जो सिखाया वैसे ही होने वाला है, तो इसको कोई ज्यादा दिल पे मत लो। लेकिन इसके दो इफेक्ट आ रहे थे क्या इस लेक्चर में, आपको समझा क्या कि सर ये दो एडजस्टमेंट को इंपॉर्टेंट करो, बिल्स रिसीवेबल डिसऑनर हुआ तो बिल्स रिसीवेबल में से लेस, डेटर में ऐड, वही लिख लो। अगर बिल्स पेएबल डिसऑनर हुआ तो बिल्स पेएबल में से लेस और क्रेडिटर में ऐड, ये दो चीजों का एक ऐसे एडजस्टमेंट है जिसका बैलेंस शीट में दोनों इफेक्ट जाता है। कहां पे सर, बिल्स रिसीवेबल डिसऑनर और बिल्स पेएबल डिसऑनर। देखो बिल्स रिसीवेबल डिसऑनर क्या, बिल्स रिसीवेबल में से लेस और डेटर में ऐड, और bills payable dishonour bills payable में से लेस और क्रेडिटर में ऐड। क्या इतना समझ में आ रहा है मालिक? एवरीबॉडी यस और नो? यस सर। तो अब देखो प्रेजेंटेशन क्या था, और उसके बाद तुम ये वाला इफेक्ट दोगे कैसे सर, हमें दिखा दो ना ये क्वेश्चन, हमने तो ऑब्जर्व ही नहीं किया। देखो मालिक सबसे पहले मैं आपको बताता हूं डेटर, डेटर कितने थे, 1,32,500। आप बैलेंस शीट में लिख दोगे, आइए यहाँ पे क्वेश्चन में ही देख लीजिए, डेटर 1,32,500 कहां पे गए सर, सन्ड्री डेटर 1,32,500। फिर आप इसमें क्या ऐड करोगे बोलो तो बेटा, बिल्स रिसीवेबल डिसऑनर, मैंने कहा था ना दो इफेक्ट, कहां से लेस होता है सर, बिल्स रिसीवेबल में से लेस हो जाता है, ये देखो, ये देखो सॉरी, बिल्स रिसीवेबल में से क्या हो जाता है सर, लेस हो जाता है 3000, और डेटर में क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा 3000, ठीक है, तो 3000 ऐड। फिर क्या था, अनरिकॉर्डेड सेल 6000 ऐड करो, तो 1,32,500 में 3000 ऐड हुए तो 135,500, फिर 6000 ऐड हुए 141,500। ये करो पहला इफेक्ट। दूसरा तो आपको पता ही है, मैंने बताया था, इसके बिल्स रिसीवेबल के दोनों ही गए, अनरिकॉर्डेड सेल सेल में ऐड हुआ रहेगा डेटर में। अब सर आपका नेट आपको डेटर मतलब क्या मिला अभी 141,500। अब क्या करो, बैड डेट्स न्यू 1800, डायरेक्ट क्वेश्चन में दिया था, ये देखो, ये दो एडजस्टमेंट के बाद ऐसा कुछ अगर है तो सब एडलेस करो, फिर यहाँ पे आना, और ये एक ही समय बेटा, टेंशन मत लेना। 1800 बैड डेट्स है तो वो लेस करो, 1800, 1800 लेस करो, टेंशन मत लो। बोले सर क्या बता दिया आपने, अब तक तो अच्छा लग रहा था। बेटा ये मेरा बताने का काम है कि एक ही समय तो उतना तो देख, और टेंशन मत ले, अगर आ गया तो सर गलत तो नहीं होगा, समझ में आ रहा है, कॉन्फिडेंस आ रहा है बेटा, लाइक करने को भूलना मत, है ना। यहां तक अगर आ गया तो 2 मिनट लगेंगे, और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करो। 1800 लेस कर दिया सर तो आपका 141,500 में से 1800 गया तो बचा 139,700, इस पे 5 टक्का। अब निकालो तो सर बोले हमारा ये तो काटता येत नहीं, 139,700 वर किती टक्के, 5 टक्के, बताओ सर कैसे निकलेगा? पहले क्या करने का, ये जीरो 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 कटा, अब फाइव का टेबल तो आना चाहिए, है ना सर। फाइव सेवन जा कितना होगा बोलो तो, फाइव सिक्स जा थर्टी, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, तो ये आ गया पांच, बच गए तीन। फाइव नाइन जा कितना होता है फोर्टी फाइव और थ्री फोर्टी एट, ये आ गया एट और बचा कितना अब फोर। फाइव थ्री जा फिफ्टीन और फोर नाइनटीन, बचा एक। और फाइव वन जा फाइव और वन कितना बेटा सिक्स, तो तेरा आंसर आएगा न्यू आरडीडी का सिक्स नाइन एट फाइव। तो इधर ही बच्चा डरता है कि ऐसा अवघड़ कैसे आंसर आ गया साला, मेरा कुछ गलत है क्या? गलत नहीं बेटा, ये देखो। और यहाँ पे क्या हो रहा है ना, फिलहाल तू सीधा आंसर देख रहा है, तुझे कॉन्फिडेंस आ रहा है, वहां पे कोई क्रॉस चेकिंग को होता नहीं, तो अपने कैलकुलेशन पे भरोसा रखो। तो ये तुम्हें मिल गया। हाँ तो अब देखो तुम्हें देखना दो ही था, ये bad debts, new bad debts, new RDD. और क्वेश्चन में आओ, क्वेश्चन में आओ सर, ओल्ड बैड डेट्स कितना दिया है देखो तो, ओल्ड बैड डेट्स से एक हजार, न्यू आरडीडी अठारह सौ, खत्म बात। ओल्ड बैड डेट्स एक हजार, new bad debts new RDD हजार के ऊपर ही सर, आपका वो टोटल ज्यादा ही हो रहा है, किससे? ओल्ड से। न्यू वाला पक्ष जीत गया, और न्यू वाला पक्ष जीत गया तो क्या करोगे सर? आइए यहाँ पे और समझने की, इतना अवघड़ सम पेपर में नहीं आता, लेकिन आपको एक बार सर, आप, आप अगर बारह मार्क्स का फाइनल अकाउंट पे दाव लगा के चल रहे हो सर, तो आपकी जिम्मेदारी की नहीं देखना, यस और नो। और ये खत्म हो गया, देखो बैड डेट्स ओल्ड लिखा, फिर न्यू बैड डेट्स अठारह सौ, न्यू आरडीडी ये, ये तीनों का पक्ष था सर, इन दोनों का टोटल हुआ नाइन सेवन एट फाइव, और इसमें से बट ऑब्वियस लेस हो जाएगा ओल्ड आरडीडी, आ गया इतना, दैट्स खत्म। मालिक बाकी के सारे सम करो। आई होप आरडीडी की चीज तुम्हें समझे, सिर्फ पार्टी याद रखने का, न्यू आरडीडी अलग पक्ष, ओल्ड आरडीडी अलग पक्ष। न्यू आरडीडी के सपोर्ट में दो पार्टी है, बैड डेट्स वाली, ओल्ड और न्यू दोनों, ये हमेशा तीनों साथ में चलेगा, ओल्ड आरडीडी अकेला रहेगा। ये तीनों जीते तो प्रेजेंटेशन आएगा डेबिट साइड को, तीनों को लिख, आरडीडी ओल्ड वाला माइनस कर दे नेट आउटर कॉलम में। अगर ओल्ड वाला जीता तो फिर क्रेडिट साइड को लिख वो, और उसमें से तीनों लेस कर देना, एकदम सिंपल वाली चीजें तुम्हें समझ रही है। यस और नो, बैड डेट्स माइनस करने के बाद ही आपको आरडीडी उस नेट अमाउंट पे लेना है, और अनरिकॉर्डेड सेल या बिल्स रिसीवेबल जैसी कुछ चीज आई तो उस पर भी आपको ध्यान देना है, ठीक है। पहले वो ऐड कर लो, फिर बैड डेट्स माइनस करो एडजस्टमेंट वाला, और फिर आरडीडी निकालो। दोस्तों आई होप ये यूजफुल रहा होगा वीडियो आपको, जरूर अपना प्यार दिखाते रहिए रहेगा, AKCA को रेटिंग देते रहेगा, है ना। दो हज़ार के करीब हम पहुंचने वाले हैं। चलो thank you so much, bye bye, take care, जय हिंद, जय भारत।